नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar. Janta Darbar के नए शो Davedari में आप सभी का स्वागत है। इसी कड़ी के बीच आज हमारे साथ हैं महावीर नायक जी, जो Shahpura बनेड़ा से हमारे साथ हैं। महावीर नायक जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद आज जो आप इस शो में आए उसके लिए।
नमस्कार जी।
अ, महावीर जी, आप हमें बताएँ कि आप अपनी पार्टी से टिकट की उम्मीदवारी कर रहे हैं, तो आप कितने सालों से कांग्रेस से जुड़े हुए हैं?
देखो, मैं कांग्रेस से बचपन से जुड़ा हुआ हूँ और टिकट की दावेदारी भी 2008 से कर रहा हूँ। 2008 में भी मैंने मांग की, 2013 में भी की और 2018 में भी की और ये 2023 में भी कर रहा हूँ। बहुत काफ़ी लंबा संघर्ष हुआ है और अब की बार पूरी उम्मीद है मुझे कि टिकट मेरे को मिलेगा।
क्या कारण रहा कि इतने सालों से आप दावेदारी कर रहे हैं और टिकट नहीं मिल रहा है आपको?
ऐसा है, मेरे से जो सीनियर नेता थे हमारे महावीर जी मोची, राजकुमार जी बेरवा, तो उसको मौका दिया था। अब की बार पूर्ण विश्वास है, सरकार का भी मन है, मैं एक युवा भी हूँ और युवाओं को अब की बार मौका देने का सरकार का भी अच्छा मन है और मुझे मेरा संघर्ष भी काफ़ी अच्छा रहा। मैंने पार्टी के अंदर भी बड़ी सक्रियता के साथ काम किया और सक्रिय हूँ और इस बार मुझे अवश्य मौका मिलेगा, मुझे पूर्ण विश्वास है।
आप अपनी पार्टी से टिकट की दावेदारी कर रहे हैं, आपको फॉर एग्जांपल टिकट मिल भी जाती है, टिकट मिलने के बाद अगर आप जीत भी जाते हैं तो आ, आने वाले पाँच साल बाद कैसे, मतलब क्या बदलाव देखने को मिलेगा आपके विधानसभा क्षेत्र में विकास के नाम पे?
देखो, विधानसभा क्षेत्र में हमारा विधानसभा क्षेत्र है बहुत काफ़ी पिछड़ पिछड़ गया था, क्योंकि पिछले दस साल से कंटिन्यू हमारे यहाँ से बीजेपी का विधायक है और सरकार की तरफ से मतलब किसी के बिना मांगे बिना कहे गहलोत साहब ने जो विकास कराया वही विकास हुआ। बाकी विधायक की तरफ से हमारे कुछ नहीं है, यहाँ जीरो है। विधायक साहब तो सबसे राजस्थान में सबसे बड़ी जीत दर्ज करा के और यहाँ जयपुर आके बैठ गए। पीछे जनता राम राम करो, उनको ना तो जनता से कोई काम है न पीछे कार्यकर्ताओं से काम है और सारे सेक्टर के लोग इधर दर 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 भागते फिर रहे हैं। और अगर ऐसा मौका मुझे मिला तो गहलोत साहब को भी मैं शुभकामनाएं देता हूं। अभी हमारे Shahpura को जिला बनाया और मैं अगर मौका मिला तो Shahpura को विकास के पथ पर मतलब हर तरह का, जैसे मतलब कृषि हो, रोड हो, शिक्षा हो, चिकित्सा हो, हर तरह का विकास प्रयास करूंगा और मतलब राजस्थान में Shahpura को नंबर वन बनाने की कोशिश करूंगा।
आपके विधानसभा क्षेत्र में ऐसे तीन क्या बड़े मुद्दे हैं जिनको लेकर आप विधान मतलब चुनाव में जाएँगे, आप जनता के बीच जाएँगे?
ऐसा है, हमारे विधानसभा में बहुत सारे मुद्दे हैं। ऐसा है कि आज अंदर जैसे बाईपास, तो अभी गहलोत साहब ने ही मतलब उस रोड का सैंक्शन, लेकिन आज बारह महीने के अंदर कोई उसका काम नहीं चला, ठीक है। और बीजेपी के जो ये विधायक महोदय हैं, इनकी इनका जो कार्यकाल रहा, फेल कार्यकाल रहा और जनता के साथ लगाव नहीं रहा, जुड़ाव नहीं रहा, तो इनके मुद्दों को मैं बिल्कुल उठाऊंगा और बिल्कुल बिल्कुल सामने जनता के सामने पेश करूंगा। और मैं एक स्थानीय हूं तो मुझे सब सारे विकास में क्या क्या विकास हमारे यहाँ का बाकी है, मैं आए दिन लोगों से जुड़ता रहता हूँ, बात करता रहता हूँ, तो उसको मैं पूर्ण करने की कोशिश करूँगा।
आपने अपने विधानसभा क्षेत्र में ऐसे क्या तीन उत्तम कार्य किए हैं जो अभी तक इतने सालों से आप बता रहे हैं कि हमारे मतलब जो आप कई सालों से जुड़े हुए भी हैं कांग्रेस से और आप विकास भी करा रहे हैं, ऐसे क्या उत्तम विकास कराए हैं अभी तक आपने तीन अपने विधानसभा में?
हमने देखो, हमारी राजनीतिक पृष्ठभूमि, मेरे माता पिता इटड़िया पंचायत से सरपंच रहे, तो मैंने उनके साथ 10 साल सेवा करने का मौका मिला और मैं संगठन में भी काम किया। काफ़ी लोगों को सामाजिक सेवाओं के अंदर मैंने हर तरह का काम कराने का प्रयास किया। सरकार की जो जन लोक कल्याणकारी योजनाएं हैं उनको जन जन तक पहुंचाने का काम किया और जहां भी कोई भी गांव डाणी में कोई गरीब बैठा हुआ जिसको उस योजना का अगर मेरे को कहीं पे भी ऐसा महसूस हुआ कि वहाँ ये इस योजना का प्रचार प्रसार या उस आदमी को ये योजना का लाभ नहीं पहुँच रहा, तो मैंने वहाँ तक भी पहुँचकर उस आदमी को इस योजनाओं से लाभान्वित कराने का काम किया और सामाजिक सेवाओं में सदा अग्रणी रहा हूँ। और मैंने संगठन में भी काम किया, सेवा दल में 10 साल तक काम किया, एन में, यूथ कांग्रेस में, और मैंने अभी गांधी दर्शन समिति प्रकोष्ठ समिति में भी मैं जुड़ा हुआ हूँ और युवा संयोजक हूँ।
इतने दावेदार होते हैं हर विधानसभा में, हर चुनाव में दावेदारी, तो आप जितने भी दावेदार हैं उससे हटकर अपने आप को स्वयं को कैसे अलग मानते हैं इतने दावेदारों में से?
देखो, ऐसा है, मैं एक युवा हूँ, जितने भी हमारे ये दावेदार है जिसमें मैं सभी साथियों में से मैं भी एक युवा हूँ और सबसे लंबा मेरा संघर्षशील है। मैं 2008 से प्रयास कर रहा हूँ, तो प्राथमिकता सबसे पहले मेरे को मिलनी चाहिए और मैं सभी को साथ लेके चलूँगा, ऐसी बात नहीं, उनको भी एक दिन अवश्य मौका मिलेगा धीरे धीरे।
नहीं तो अलग से कैसे समझते हैं आप? 2008 से तो आप कर रहे हैं, लेकिन जो इतना दावेदार हैं वो भी कई सालों से प्रयास कर रहे होंगे, अलग अलग फील्ड के द्वारा प्रयास कर रहे होंगे, तो उनमें से अलग कैसे मांगते हैं आप अपने आप को सर?
अब की बार क्या है, देखो सभी दावेदार अपनी दावेदारी जताते, सबका हक होता है और जताना भी चाहिए, लेकिन मैं मेरा जीवन शुरू से ही सामाजिक सेवाओं से जुड़ा रहा, तो अब की बार क्षेत्र से भी मेरे लिए अच्छी आवाज़ है और इस बार अवश्य मुझे मौका ज़रूर मिलेगा।
अगर आपको टिकट नहीं मिलती है तो क्या आप निर्दलीय भी चुनाव लड़ने की सोचेंगे?
नहीं, सवाल ही नहीं उठता। मैं तो 2008 से मांग रहा था, नहीं मिला, तभी जिसको मिला कांग्रेस पार्टी, और आगे भी जिसको कांग्रेस पार्टी से जिसको भी सिंबल मिलेगा उसके साथ रहेंगे और हम वापस यहाँ से कांग्रेस जिता के और सरकार को समर्पित करेंगे और इस बार कांग्रेस की सरकार बनाएंगे।
महावीर जी, इसी कड़ी में हमारा एक राउंड और है कि रैपिड राउंड है, तो मैं आपको एक शब्द में कुछ कहूँगा, उसको आपको एक शब्द में ही उसका आंसर है। नरेंद्र मोदी,
झूठे और जुमले की सरकार है नरेंद्र मोदी।
राहुल गांधी,
राहुल गांधी प्यार और मोहब्बत की दुकान है।
अशोक गहलोत,
अशोक गहलोत विकास पुरुष है।
सबसे बड़ा मुद्दा क्या है?
सबसे बड़ा मुद्दा हमारे राजस्थान में पानी का मुद्दा है। पानी की बहुत कमी है तो सबसे बड़ा पानी का मुद्दा रहेगा।
भारत,
भारत हमारा देश है और इनसे हम प्यार करते हैं।
वोटर,
वोटर हमारे वोटर आजकल बहुत ही मतलब जागरूक है और इस बार बहुत अपनी जागरूकता के साथ वापस सरकार को रिपीट करेंगे।
अटल बिहारी वाजपेयी।
अटल बिहारी वाजपेयी भी बहुत अच्छे नेता थे भारतीय जनता पार्टी के।
बहुत बहुत धन्यवाद महावीर जी, आपका दावेदारी शो में आप आए उसके लिए। ये हमारा शो था दावेदारी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।